गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त संदीप सैनी और आप देख रहे हो industrial expert. दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है type of core material and effect on hysteresis losses and eddy current losses. अगर हम सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो मतलब है हमारे transformer में यूज़ होने वाली core का मटेरियल कौन-कौन से टाइप का होता है और हमारे किस मटेरियल का हमारे hysteresis losses और Eddy current losses पे क्या इफेक्ट पड़ता है। दोस्तों इससे पहले जो हमने Eddy current losses और hysteresis losses के ऊपर वीडियो बनाई थी उसका पर्पस था हमें ये पता हो हमारे transformer की core में कौन-कौन से लॉसेस होते हैं और Eddy current losses और hysteresis losses के कारण हमारे transformer की एफिशिएंसी पे क्या इफेक्ट पड़ता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम स्टडी करेंगे किस मटेरियल की core का हमारे hysteresis losses और Eddy current losses पे क्या इफेक्ट पड़ता है। दोस्तों दुनिया का सबसे पहला transformer 1880 में बनाया गया था और उसमें एज ए core जो मटेरियल यूज किया गया था वो था रोट आयरन। मतलब आज की डेट में जो आयरन हम अपने घरों का ग्रिल और गेट बनाने के लिए यूज करते हैं। फिर कुछ सालों के बाद transformer की core बनाने के लिए स्वीडिश आयरन यूज करना शुरू किया। इसकी क्वालिटी थोड़ी सी बेहतर थी जो आयरन हम पहले यूज करते थे। फिर धीरे धीरे 1900 में इस बात का पता चला अगर हम आयरन में कुछ परसेंटेज सिलिकॉन या फिर एल्यूमिनियम की ऐड कर दें तो हम इसके मैग्नेटिक लॉसेस को कम कर सकते हैं। बस यही वो टाइम था जब दुनिया की बहुत सी कंपनियों में स्पेशलाइज्ड electrical steel बनाने की जर्नी शुरू हो गई। तो अभी तक transformer manufacturer transformer core बनाने के लिए 4 टाइप steel यूज करते रहे हैं, जिसमें फर्स्ट है हॉट रोल steel, सेकंड है कोल्ड रोल steel, इसमें थर्ड है हाई परमेबिलिटी steel और फोर्थ है डोमेन रिफाइंड steel. जैसे कि आप चार्ट में देख सकते हो, इस रो में हम सभी 4 टाइप की steel ग्रेड को मेंशन कर लेंगे। For example hot roll steel, cold roll steel, high permeability steel और डोमेन रिफाइंड steel. और सेकंड रो में हम बात करेंगे इन सभी टाइप के मटेरियल का hysteresis लॉस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। और थर्ड रो में हम बात करेंगे कि इन सभी मटेरियल का हमारे Eddy current losses पे क्या इंपैक्ट होगा। सबसे पहले बात करते हैं हॉट रोल steel की। इस प्रोसेस में आयरन को मेल्ट करके उसमें कुछ परसेंटेज सिलिकॉन को ऐड किया जाता है और कार्बन जैसी इंप्योरिटी को सेपरेट किया जाता है, जिसकी वजह से hysteresis लूप का एरिया कम होता है, जिसको हम ये भी बोल सकते हैं कि hysteresis लॉस कम हो जाते हैं। हॉट रोल होने के बाद उस शीट को हम कोल्ड रोल के लिए प्रोसेस में भेजते हैं, जहां पे हम रूम टेम्परेचर पे core के ऊपर रोल करते हैं, जिसकी वजह से ग्रेन को एक डायरेक्शन में लेकर आते हैं, जिसकी वजह से hysteresis loss hot roll steel के मुकाबले में और भी कम हो जाते हैं। और कोल्ड रोल के केस में core की थिकनेस और भी कम कर सकते हैं, जिसकी वजह से हॉट रोल steel के कंपैरिजन में Eddy current losses और भी डिक्रीज हो जाते हैं। थर्ड वन है high permeability steel. Hot roll steel और कोल्ड रोल steel के मुकाबले इस कैटेगरी में ग्रेन की अलाइनमेंट बहुत अच्छी हो जाती है, जिसकी वजह से hysteresis लॉस 30 से 40% तक कम हो जाते हैं। हाई परमेबिलिटी की बात कर रहे हैं तो स्ट्रेस कोटिंग के कारण Eddy current लॉस और भी कम हो जाते हैं। फोर्थ वन है डोमेन रिफाइंड steel. दोस्तों इस प्रोसेस में डोमेन के साइज को रिड्यूस किया जाता है, क्योंकि अपनी core का डोमेन साइज जितना कम होगा उतना Eddy current लॉस को भी आप कम कर सकते हो। अब इस ग्राफ में हमने ये वाला पोर्शन खाली छोड़ दिया था। इसको समझने के लिए आपको इस टर्म को समझना होगा। हमने यहाँ पे मेंशन किया है classical refer to note one, anomalous refer to note two. दोस्तों actually Eddy current losses term बहुत कॉम्प्लेक्स है, लेकिन अगर इसको हम डीपली स्टडी करें तो इसमें टू कंपोनेंट्स हैं। फर्स्ट है classical Eddy current loss, second है एनामल्स Eddy current लॉस। जो क्लासिकल Eddy current losses है उसको हम क्लासिकल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी से कैलकुलेट कर सकते हैं, मगर एनामल्स Eddy current losses depend होते हैं मटेरियल के स्ट्रक्चर पे, मतलब ग्रेन साइज पर और मैग्नेटिक डोमेन की मूवमेंट पे। अगर हम दोनों कंपोनेंट्स की डिटेल में बात करें तो classical Eddy current loss varies करते हैं square of supply frequency into material thickness into flux density, जैसे कि हमने अपनी पिछली video Eddy current losses में एक्सप्लेन किया था। वहीं अगर हम नोट टू की बात करें, मतलब एनामल्स Eddy current losses, तो ये लॉसेस डिपेंड करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ मटेरियल पे, जिसका मतलब है अगर तो ग्रेन साइज बड़े होंगे तो Eddy current losses भी ज़्यादा होंगे, और अगर ग्रेन साइज छोटे होंगे तो हमारे Eddy current losses भी कम होंगे। यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली है, हमारे टोटल Eddy current losses में 50% Eddy current losses हमारे मटेरियल की क्वालिटी पे डिपेंड करते हैं। इसीलिए core material को स्पेशल प्रोसेसिंग के द्वारा ग्रेन साइज और मैग्नेटिक डोमेन की मूवमेंट को कंट्रोल करके Eddy current losses को कम किया जाता है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको मेरी इस वीडियो से core बनाने के लिए हम कौन-कौन सा मटेरियल यूज़ करते हैं और उस मटेरियल का हमारे hysteresis losses और Eddy current losses के ऊपर क्या effect पड़ता है के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए और मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.